हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे होंगे। और बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए, सीईटी का रिज़ल्ट HSSC ने जारी कर दिया है। तो अभी कुछ देर पहले भी मैंने एक वीडियो डाली थी, लेकिन दोबारा से मैं वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी स्टूडेंट का डाउट आ रहा था कि हमारे सीईटी के रिज़ल्ट में provisional लिखा हुआ है, पहले तो qualified लिखा हुआ है, फिर provisional लिखा हुआ है qualified के ब्रैकेट में। तो provisional का जो मतलब होता है, जैसे आप कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में अपने एग्ज़ाम दिए होंगे, वहाँ पे क्या होता है, मान लीजिए आप रीअपियर होते हैं या फिर आप रीचेकिंग के लिए एग्ज़ाम देते हैं, तो आपका जो स्कोर कार्ड आता है वहाँ पे provisional लिखा आता है। तो provisional का मतलब होता है कि आज के टाइम पे वो चीज़ जो है वो आपकी स्थायी है, लेकिन फ्यूचर में वो चीज़ जो है वो चेंज हो सकती है। ये मतलब होता है provisional का। इसका मतलब है कि आज अगर आपका स्कोर 75 नंबर है और उसके ब्रैकेट में, qualified के ब्रैकेट में आपका provisional लिखा हुआ है, यानी कि कहीं ना कहीं आपके या तो जो, अ, फैमिली आईडी वाला जो इशू है वो, या फिर आपके जो, अ, एक पॉइंट अस्सी लाख वाला जो आपका क्राइटेरिया है वो, या फिर फैमिली में जो नंबर है, सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया के जो नंबर है वो, इनमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ HSSC को लग रहा है कि आपका चेक करने की ज़रूरत है एक बार, तो वो उसमें इशू अगर है तो उनके ब्रैकेट में provisional लिखा गया है बेसिकली, ठीक है। बाकी जिसके भी 47.50 से ऊपर कैटेगरी में जनरल में नंबर आए हैं, सभी को qualified उन्होंने लिखा है, qualified हुए हैं सभी के सभी। अभी भी जो क्राइटेरिया है वो सेम ही है। वैकेंसीज आएंगी, वैकेंसीज के हिसाब से, क्वालिफिकेशन के हिसाब से टॉप 4 गुना कैंडिडेट्स को HSSC बुलाएगा। क्वालिफाई का मतलब ये नहीं है कि आप दूसरे एग्जाम के अंदर जाएंगे। क्वालिफाई का मतलब है कि जो क्राइटेरिया HSSC ने डिसाइड किया था आपके एग्जाम के लिए, आपने उसको पार किया है तो आप अब क्वालिफाई हैं। वेट कीजिए वैकेंसीज का, जब वो आती हैं उसके बाद टॉप 4 गुना को बुलाया जाएगा। अगर आप उन टॉप 4 गुना में आते हैं तो आप उसके अंदर बुला लिए जाएंगे। ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देनी थी। Thank you so much. एक बार फिर से बहुत बहुत बधाई आप सभी को, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक।